चलिए दोस्तों, हम लोग 35 नंबर के क्वेश्चन से revision फिर स्टार्ट करते हैं दोस्तों। यहाँ देखिए केवल टोटल revision चल रहा है दोस्तों। अगर बेसिक जानकारी चाहिए तो डिस्क वहाँ जाइए आप लोग प्लेलिस्ट में, वहाँ सारे बेसिक जानकारी हर पार्ट का, हर थ्योरी का, हर टेक्निकल क्वेश्चन का आपको जानकारी मिल जाएगा, ठीक है। चलिए पैंतीस नंबर का क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। फीलर गेज का उपयोग क्या है? कहा जा रहा है कि फीलर गेज का उपयोग क्या है। पैंतीस का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं, मिलने वाले भागों के बीच गैप के जांच करने के लिए फीलर गेज दो मैचिंग पार्टों के बीच के गैप को जांच करने के लिए प्रयोग किया जाता है। यहाँ वाला गैप जो होता है उसको प्रयोग करने के लिए हम इसका प्रयोग करते हैं फीलर गेज का। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, छत्तीस नंबर का क्या रहा है, इस डायल गेज डायल कैलिपर में माप पढ़ें। जो डायल कैलिपर है इसका माप पढ़ने के लिए कहा जा रहा है, तो इसका वीडियो बना दिए हैं, वहाँ पर पूरे एक्सप्लेन करके इसको बताया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर डायल कैलिपर का माप पढ़ने की बात किया जा रहा है, तो सीधे आंसर आपको मैं बता रहा हूँ कौन सा नंबर, छत्तीस का डी आपका सही हो जाएगा। यहाँ देख सकते हैं छब्बीस पॉइंट टू मिलीमीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? छब्बीस पॉइंट टू मिलीमीटर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं बीस के बाद से आगे बढ़ा हुआ है, ठीक है, पच्चीस एक छब्बीस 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 पॉइंट टू मिलीमीटर यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। कुछ इसमें खास चीज़ जो है वो आपका एक्सप्लेन आगे किया हूँ, जो वीडियो में आप देख सकते हैं जाके, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, सैंतीस नंबर का कह रहा है कि एक गैंग ड्रिलिंग मशीन में क्या ऑपरेशन किया जाता है। गैंग ड्रिलिंग मशीन, सैंतीस का डी ऑप्शन आपका सही है, ड्रिलिंग गैंग क्रमिक संचालन, ड्रिलिंग गैंग क्रमिक संचालन, ड्रिलिंग गैंग क्रमिक संचालन। ये आपका कह रहा है कि एक गैंग ड्रिलिंग मशीन में क्या ऑपरेशन किया जाता है, क्या गैंग, गैंग की बात कर रहा है, तो ड्रिलिंग का क्रमिक मतलब एक ऑपरेशन जो आपका होता है सीक्वेंसिव आपका होता है, एक सीक्वेंस क्रम में होता है, ठीक है। तो ये सैंतीस, सैंतीस का डी आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, अड़तीस नंबर क्या कह रहा है यहाँ पर, vernier वेबल protractor में स्टॉक के एक अभिन्न हिस्सा कौन है। vernier वेबल protractor में स्टॉक के एक अभिन्न हिस्सा कौन है, तो अभिन्न हिस्सा जो होता है डायल होता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है आपका। कौन सा होता है? डायल होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, अड़तीस का बी आपका था। उनतालीस नंबर यहाँ देख लेते हैं, उनतालीस क्या कह रहा है, फाइल के एक्स, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। यहाँ अभी मैंने इसके पहले बताया था, तो देखिए एक क्वेश्चन से एक बार में एक क्वेश्चन से आपको कई क्वेश्चन यहाँ पर जानकारी मिल जा रही है, तो इस पर ध्यान दीजिएगा। सभी पार्टों का नाम बताए थे, तो फाइल से कभी भी कोई भी क्वेश्चन पूछेगा तो वो एक बार में जान जाएंगे, तो कहीं भी कोई क्वेश्चन पूछता है तुरंत उसको आप लगा सकते हैं। तो ये आपका ऑप्शन कौन बन जाएगा, फेरूल हो जाएगा दोस्तों। हैंड बताया था आपका, अंदर वाला टैंक बताया था, ये फेरूल एक्स वाला हो गया, ये फेस हो गया, ये एज हो गया, टिप टू पॉइंट हो गया, ठीक है। ऐसे आपको हमने बताया था यहाँ वाला भाग जो होता है हील होता है, ठीक है। ये सिर्फ इसका ऑप्शन जो हो जाएगा सी हो जाएगा, फेरूल हो जाएगा, ठीक है। उनतालीस का सी आप बोल सकते हैं, क्लियर एकदम।
चलिए चालीस नंबर की बात करते हैं, कह रहा है कि जॉब को फिनिश्ड साइज के करीब लाने के लिए किस फाइल का उपयोग किया जाता है। फिनिश्ड मतलब एकदम चिकना, चिकना बनाने के लिए किस फाइल का, चालीस का सी हो जाएगा, सेकंड कट फाइल का प्रयोग करते हैं। सबसे ज़्यादा वर्कशॉप में आप देखते होंगे, मांगते होंगे जब फिनिश करना होता है, रफ करने के लिए आ, क्या बोलते हैं कि आ, जल्दी मटेरियल को हटाने के लिए single cut file, rough cut file, ये सब का प्रयोग करते हैं, लेकिन फिनिश करने के लिए हम सेकंड कट फाइल का प्रयोग करते हैं। इकतालीस नंबर की बात करते हैं, इकतालीस कह रहा है, चालीस का सी हो गया, इकतालीस का आपका कह रहा है कि किस फाइल में समानांतर किनारे पूरे लंबाई में होते हैं, किस फाइल में, तो इकतालीस का ये हो जाएगा हैंड फाइल जो होता है समानांतर किनारे पूरे लंबाई में होते हैं, कुछ इस प्रकार के जो हैंड फाइल होता है इस प्रकार से होते हैं, ठीक है। आगे कह रहा है बयालीस नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, बयालीस कह रहा है कि बेंच वाइज को बनाने की सामग्री मटेरियल क्या होता है। बयालीस का आपका डी हो जाएगा, कास्ट आयरन होता है। कौन सा cast iron, C I short form में क्या बोलेंगे, सी आई बोलेंगे। कार्बन के परसेंटता कितने होती है, चार दशमलव पाँच तक होती है, ठीक है। यहाँ तक आप बता सकते हैं, मतलब कास्ट आयरन में कार्बन की परसेंटता कितनी होती है, तो आपका चार दशमलव पाँच तक होती है या चार से पाँच परसेंट तक होती है, ये ध्यान देना। तैंतालीस नंबर के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तैंतालीस की बात करेंगे कि कौन सी मार्किंग मीडिया मशीन से तैयार सतहों पर स्पष्ट रेखा प्रदान करती है, कौन सी मार्किंग मीडिया, तो ऑप्शन बी हो जाएगा पर्शियन ब्लू, ये आपका बी हो जाएगा। पर्शियन ब्लू जो होता है आपका क्या होगा, मार्किंग मीडिया मशीन से सत, तैयार सतहों पर स्पष्ट रेखाएँ, स्पष्ट रेखाएँ प्रदान करती हैं पर्शियन ब्लू, ठीक है, पर्शियन ब्लू। चौवालीस की बात करते हैं, यहाँ पर चौवालीस नंबर कह रहा है स्लाटेड एंगल प्लेट में दिए गए स्लाटेड के दो का उद्देश्य क्या है। स्लाटेड एंगल प्लेट में दिए गए स्लाट का, स्लाट का उद्देश्य पूछ रहा है, ठीक है। स्लाटेड जो एंगल होता है आपका, स्लाट का उद्देश्य, इसमें रिप्स कटे होते हैं कुछ इस प्रकार से, तो वही स्लाट का उद्देश्य पूछ रहा है कि ये भाई किस लिए कटा होता है, ठीक है। स्लाटेड एंगल की बात कर रहा है तो चौवालीस का आपका ए आपका सही हो जाएगा, जॉब को क्लैम्प करने के लिए, जॉब को क्लैम्पिंग करने के लिए, पकड़ने के लिए, ठीक है। पैंतालीस क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, यहाँ पर राउंड बार के केंद्र को चिन्हित करने के लिए किस कैलिपर का प्रयोग किया जाता है। राउंड बार 45 का आई ए आपका सही हो जाएगा, जैनी कैलिपर का। राउंड बार मतलब गोल कोई चीज़ है, ठीक है, उसको पकड़ने के लिए हम जैनी कैलिपर का प्रयोग करते हैं, जैनी कैलिपर का, ठीक है। जैनी पर एक बार जैसे बात करेंगे ना तो यहाँ पर कई नाम हर्माफ्रोडाइट कैलिपर, ठीक है, तो ऐसे मतलब उसके कई नाम है, ये ध्यान दीजिएगा। लंगड़ा कैलिपर भी बोला जाता है, तो हार्मोफोडाइट भी से क्या कह रहा है कि जॉब को केंद्र को चिन्हित करने के लिए, किसी गोल जॉब पर सेंटर निकालने के लिए हम कौन सा कैलिपर का प्रयोग करते हैं, जैनी कैलिपर का प्रयोग करते हैं, ध्यान देने वाली बात है। छियालीस नंबर की बात करते हैं, एस के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है, भैया देख लीजिए एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है यहाँ पे। क्या बात है भाई, प्रॉब्लम कहाँ से आ रही है, तो छियालीस नंबर की बात करते हैं, एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताइए। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम आ गई थी, ठीक है, तो हो जाता है कभी कभी, कोई दिक्कत नहीं है। तो छियालीस नंबर के क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर, छियालीस का आपका डी ऑप्शन सही होता है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपका डी नहीं है, यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। तो आपको देखिए यहाँ पर दिया गया है, लेख दिया गया है, ठीक है, यहाँ पर लेख दिया गया है, देख सकते हैं आप, लेख दिया गया है, पैक दी, पेग दिया गया है, ठीक है। ये पॉइंट है, ये आपका ओवरऑल लेंथ बोला जाता है, ठीक है। ये बाल वाला जैसे कि हम क्या करते हैं, इसको खोलने बांधने का काम करते हैं, ठीक है। रिविट या पीवीट इसको बोला जाता है, ठीक है। ये टोंग आपको बोल सकते हैं, ठीक है। तो लेग तो ऑप्शन है नहीं, यहाँ तो पूछा नहीं है, पेग यहाँ पर पूछा नहीं है, ठीक है। तो दो चीज़ यहाँ पर पूछा नहीं है, बॉल के बारे में पूछा नहीं है, एडजस्टिंग फ्लाई नट के बारे में पूछा नहीं है, स्प्रिंग के बारे में पूछा नहीं है, ऊपर जो लगा है उसके बारे में पूछा नहीं है, यहाँ जो रिविट लगी है पीबीटी जिसे बोला जाता है वो पूछा है। तो देख लेते हैं भैया ये कौन सा वो क्वेश्चन सही कर रहा है। छियालीस नंबर की बात करेंगे तो छियालीस का जो ऑप्शन रहेगा ऊपर देख लेते हैं, छियालीस का, चलिए देख लेते हैं, छियालीस का फलक्रम यहाँ बोल रहा है, ठीक है। फलक्रम जो आपका पॉइंटेड है, आपका पीबीट जैसा दिख रहा है वो क्या है, फलक्रम। छियालीस का डी आपका सही हो जाएगा, ठीक है, फलक्रम। सैंतालीस की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस की, इस कोणी मापक यंत्र का नाम बताइए। इस कोणी मापक यंत्र का, ये कोणी मापक यंत्र है, सैंतालीस का आपका सी सही हो जाएगा। कौन सा सी, यूनिवर्सल बेबल गेज हो जाएगा, ठीक है, universal bevel gauge, universal bevel gauge, ठीक है। ये अप्रत्यक्ष मापी यंत्र है, ये अप्रत्यक्ष मापी यंत्र ये भी देख लेना है। ये यहाँ पे जो नट लगा है इसको हम आगे पीछे सरका के कहीं भी किसी भी एंगल पे हम एडजस्टेबल कर सकते हैं। यूनिवर्सल बेबल गेज इसको बोला जाता है। अड़तालीस नंबर के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। दस डिग्री से ऊपर के संकीर्ण खांचे और कोण को भरने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? दस डिग्री से के ऊपर, दस डिग्री से ऊपर के संकीर्ण खांचों को कोण को भरने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो अड़तालीस का डी आपका सही हो जाएगा, नाइफ एज फाइल का प्रयोग किया जाता है, क्योंकि नाइफ एज फाइल कुछ इस प्रकार की फाइल होती है भाई, ठीक है, कुछ इस प्रकार का। तो जो इसका एंगल होता है वो कितने डिग्री का होता है, दस डिग्री होता है। तो वही यहाँ पूछ रहा है, जब दस डिग्री पूछे और फाइल की बात पूछे तो फटाक से इसी पर लगा दीजिएगा आप लोग, तो आपका आंसर सही हो जाएगा, ठीक है। अड़तालीस का आपका डी सही है, ठीक है। उनचास नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। उनचास क्या कह रहा है हमारा, उस दोष का नाम बताइए जब धातु के चिप्स फाइल के दांतों के बीच घुस जाते हैं, उस दोष का नाम बताइए। तो उनचास का बी आपका सही हो जाएगा। फाइल की पिनिंग जो होती है, छोटे छोटे कण जो होते हैं फाइल के, क्या करते हैं, फाइल के बीचों बीच में क्या करते हैं, वो घुस जाते हैं। जो दांते कटे रहते हैं उसके बीच में क्या करते हैं, घुस जाते हैं, तो फाइल ऑफ पिनिंग बोला जाता है। यह ध्यान से देखिएगा, ठीक है। पचास नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, आयल ग्रुवेक्स या आयल ग्रुप्स है, ठीक है, वे chisel is use for cutting oil grooves की बात कर रहा है। ऑयल ग्रुप्स को काटने के लिए किस छेनी का प्रयोग किया जाता है? ऑयल ग्रुप्स का तो फ्लैट छेनी नहीं होगा। आगे देख लेते हैं, पचास का क्या कह रहा है, पचास का देखिए, पचास का सी ऑप्शन सही हो जाएगा, हाफ राउंड है Nose chisel, half round nose chisel जो आयल ग्रुप्स वाले होते हैं तो वहाँ पर हम पचास का सी लगाएंगे, हाफ राउंड नोज चीजल लगाएंगे। कौन सा लगाएंगे? हाफ राउंड नोज चीजल लगाएंगे, ठीक है। इक्यावन क्वेश्चन की बात करते हैं, नेम ऑफ द फाइल, इस फाइल का नाम बताइए भैया, इस फाइल का नाम बताइए, ये कौन सा फाइल है। आप देख सकते हैं चित्र है, इक्यावन का बी आपका सब ऑप्शन सही हो जाएगा, बी री रिफलेर फाइल, रिफलर फाइल या रिफलेर फाइल आप इसको बोलते हैं, कौन सा रिफलर फाइल या रिफलर फाइल, कौन सा ऑप्शन सही होगा आपका? ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, रिफलर फाइल। ये देख लीजिए, कभी भी ऐसा इमेज आएगा तो फटाक से आप मार दीजिएगा रिफलर फाइल। बावन नंबर की बात करेंगे, इस वॉइस का नाम बताइए भैया, सिंपल है एकदम, ध्यान से देखिएगा, ठीक है। इससे इस वॉइस का नाम बताना है तो बावन, बावन का ये आपका सही हो जाएगा, पिन वाइस इसको बोलते हैं। छोटे छोटे इंस्ट्रूमेंट को घड़ीसाज में इसका प्रयोग किया जाता है, घड़ीसाज में, ठीक है। घड़ीसाज, घड़ीसाज जहाँ पे घड़ी उड़ी बनाने की दुकान होती है वहाँ पे इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग किया जाता है। अगला है हैवी ड्यूटी वर्क के लिए किस ग्राइंडर मशीन का प्रयोग किया था। हैवी ड्यूटी की बात कर रहे हैं यहाँ पर, हैवी ड्यूटी के लिए ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, पेडेस्टल ग्राइंडर का प्रयोग किया था। पेडेस्टल एक ग्राइंडर वर्कशॉप में रखा जाता है, उस ग्राइंडर का हैवी ड्यूटी के लिए पेडेस्टल, हैवी ड्यूटी के लिए पेडेस्टल, ठीक है। बेंच वाला नॉर्मल होता है, पोर्टेबल जो होता है हैवी ड्यूटी के लिए नहीं होता है। सरफेस, सरफेस ग्राइंडर हैवी ड्यूटी के लिए पेडेस्टल, पेडेस्टल, पेडेस्टल यह याद रख लीजिएगा, हैवी ड्यूटी के लिए हमें तो भारी कार्य के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तिरपन का, तिरपन का कौन सा जाएगा, सी आपका ऑप्शन हो जाएगा। चौवन देखते हैं तो चौवन क्या कह रहा है, चेन ड्रिलिंग के बाद में मटेरियल को अलग करने के लिए किस छेनी का प्रयोग किया जाता है। चेन ड्रिलिंग के बाद, यह एक ड्रिलिंग होती है, चेन ड्रिलिंग के बाद मटेरियल को अलग करने के लिए किस छेनी का प्रयोग किया जाता है, चेन ड्रिलिंग। तो यहाँ पर चौवन नंबर का आ रहा है, चौवन का ये वेव चीजल, जो चेन ड्रिलिंग के बाद मटेरियल को अलग करने के लिए तो वेव छेनी का प्रयोग करते हैं, वेव छेनी का प्रयोग करते हैं। भैया वो होता है किस प्रकार के है, ऐसे कुछ चौकोर चौकोर अवस्था में वेव छेनी होता है, ठीक है, और यहाँ से ये पॉइंट बढ़ के जाती है, ठीक है, तो इस प्रकार से उसके होते हैं। चलिए आगे देख लेते हैं, पाँच पचपन नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं हम यहाँ पर। पचपन नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है लकड़ी के काम करने वाले आरी दांतों को तेज करने के लिए किस फाइल का उपयोग किया जाता है। लकड़ी के, लकड़ी के बात कर रहा है तो पच, पचपन का सी आपका हो जाएगा। मिल सा फाइल जो होता है लकड़ी के दांतों को, मिल सा फाइल जो होता है लकड़ी के दांतों को, लकड़ी के दांत आरी है भैया, इस तरह होता है, ठीक है। मिल सा फाइल का यहाँ पे प्रयोग करते हैं, किस फाइल का, मिल सा फाइल का प्रयोग करते हैं। चलिए छप्पन नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। छप्पन नंबर का क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, मिल सा फाइल भैया इसमें होगा, ठीक है, आप ध्यान दीजिएगा इस पर। छप्पन, छप्पन हथौड़े का वजन को कहाँ दर्शाया जाता है, हथौड़े के वजन को कहाँ दर्शाया जाता है, तो पचपन का सी था, ओके, छप्पन का, पचपन का सी था, ठीक है, हाँ ठीक है, सी था, और छप्पन का आपका सी हो जाएगा चिक। हथौड़े का वजन को कहाँ कहाँ, मतलब कहाँ पे दर्शाया जाता है, कहाँ पे, तो चिक पे, गाल पे। भैया वो गाल कहाँ होता है, तो ये वाली पॉइंट मान लीजिए, तो ये वाला जैसे ही गाल ये हो गया उसका, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे हैंडल लगा होता है, ये वाला पोजीशन क्या होता है, ये चिक होता है, ये गाल होता है, ये तो फेस होता है, ये तो पोल होता है, यहाँ पे वेज पथरी डाला जाता है, पचरी, पचरी जिसे बोलते हैं, ये पेन होता है, या बॉल पेन बोले, ठीक है, क्रॉस पेन बोला है, स्ट्रेट पेन बोला है, वही है तो आपका हैंडल होता है। भैया चिक क्या होता है, यही होता है, चिक क्या होता है, यही होता है। ये दो आँख हैं, ठीक है, और नीचे का ये दो गाल है, एक उधर भी है और एक इधर भी है, ये चिक होता है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कहाँ दर्शाया जाता है, तो चिक, चिक पे दर्शाया जाता है, चिक वाले पे जगह होती है इसीलिए दर्शाया जाता है। संतावन, अगर चिपिंग करते समय छैनी का निकास कोण अनुशंसित कोण से कम है तो क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या प्रभाव पड़ेगा अगर चिपिंग करते समय छैनी का निकासी कोण अनुशंसित कोण से कम है तो क्या प्रभाव पड़ेगा। रिकमेंडेड पूछ रहा है angle, recommended clearance angle of chisel is less than recommended angle will, मतलब आपका पूछ रहा है चिपिंग, तो इसमें संतावन का हम आंसर मारेंगे ए। अब होगा कैसे भाई, तो ए हमने मारा है यहाँ पर, ठीक है, तो ए को देख लेते हैं। कह रहा है कि कटिंग एज घुस नहीं सकती, छैनी फिसल जाएगी, क्या करने पर, अगर अनुशंसित कोण से कम है तो क्या करेगा, फिसल जाएगी, घुस नहीं सकती, ये ध्यान देना है, ठीक है। अंठावन नंबर की बात कर लेते हैं। अंठावन कह रहा है कि टूटे टूटे बिना तन्यता बलों के प्रभाव के विरोध करने वाली धातु प्रॉपर्टी का नाम बताइए। टूटे बिना, अंठावन का बी आपका टेनासिटी होता है, टेनासिटी टूटे बिना, टेनासिटी डैक्टिलिटी देखिए पतले पतले तार बनाया जाता है, इलास्टिसिटी और कोई स्प्रिंग है इस पर लटका दोगे फिर हटाओगे फिर पुनः अवस्था में आ जाएगी, मैलेबिलिटी हैमरिंग रोलिंग वेल्डिंग करके। भैया देखो धातु विज्ञान आपका बेहतरीन पढ़ा दिए, कृपया करके जाके यूट्यूब पे प्लेलिस्ट खोल लीजिए, धातु विज्ञान का पूरा चैप्टर क्लियर एकदम भाई इमेज के साथ मैं बता दिया हूँ, पूरा जाकर टोटल देख लो, पक्का है कि एक दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन उसमें से आएगा तो आएगा, हंड्रेड परसेंट है, जाके कृपया करके आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। तो अंठावन का अंठावन का बीस में टेनासिटी होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। उनसठ नंबर कह रहा है कि एक्स के रूप में चिन्हित भागों का नाम बताना है। यहाँ एक्स रूप है, चिन्हित भाग का नाम बताना है, क्या सही होगा भाई? उनसठ, उनसठ का, उनसठ का ये सही हो जाएगा, आपका एनविल हो जाएगा, ये आपका एनविल हो जाएगा, ये आपका फ्रेम हो जाएगा, ये आपका स्पेंडल हो जाएगा, ये आपका लॉक नट हो जाएगा, ये आपका थिम्बल हो जाएगा, रैचेट हो जाएगा, ये आपका स्लीव तथा बैरल हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ है इसमें भाई, ये ध्यान देने योग्य है। पूरे मिला के बॉडी को इनवार स्टील से बनाया जाता है, ठीक है। ये जो होते हैं आपका टंगस्टन से बनाया जाता है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है।
इनवायर स्टील का जब भाई क्या है इनवायर स्टील, तो इसमें क्या होता है कि कई पार्टों का मिश्रण होता है, कई के, क्या होते हैं कि कई आ, क्या होते हैं कि मतलब धातुओं का मिश्रण होता है इन सब चीज़ों का, ठीक है। साठ नंबर की बात करते हैं, मेट्रिक आउटसाइड माइक्रोमीटर की एक्यूरेसी क्या है भैया, आउटसाइड माइक्रोमीटर पूछ रहा है यहाँ पर, सिक्सटी का ए हो जाएगा zero point zero one millimetre. भैया आपको बताए थे एक बटा दो, उसका जीरो पॉइंट फाइव वाला जो पिचकी है, एक एक चक्कर वाला लीड वाला जो आधा चक्कर में चलती थी, और ये थिम्बल डिवीजन बराबर एक बटे पचास, तो एक बटे पचास इंटू कर दोगे यहाँ पे आएगा एक बटे सौ, और जब इसको डिवाइड करोगे तो zero point zero one millimetre आपका हो जाएगा, ठीक है। ये ध्यान देना है इसमें, ठीक है। चलो इकसठ सॉरी साठ का ये आपका बिल्कुल एक्यूरेसी एकदम सही है, ठीक है। इकसठ नंबर की बात करते हैं, बहुत डेंजरस क्वेश्चन है। एक्स के रूप के नाम को चिन्हित का नाम बताइए, एक्स रूप, एक्स के रूप में चिन्हित भागों का नाम बताइए। यहाँ भैया डेंजरस वेंजरस कुछ नहीं है, बल्कि सिंपल है, ठीक है। एक्स के चिन्हित भाग का नाम बताना है, यहाँ देख सकते हैं इकसठ नंबर, इकसठ नंबर, इकसठ नंबर, तो ये देखो सिंपल है यार, ये ड्रिल बिट है आपका, ठीक है। यहाँ के नीचे का पॉइंट तो पूछ रहा है यार, सिंपल है, ठीक है। आपको मैंने बताया था कि इसमें मार्जिन भी होता है, फ्लूट भी होता है, लैंड भी होता है, क्लियरेंस एंगल होता है, चीजल पॉइंट होता है। भैया ये आपका इमेज उस प्रकार से नहीं है जिस प्रकार से सर्किल वाला बनता है, तो उसमें जो एंगल बनते हैं, ठीक है, इस प्रकार से, तो वहाँ से हम शुरू करते हैं और इस तरह से बताते हैं, ठीक है। तो इसका भी वीडियो बना दिए हैं, आप लोग जाके बिल्कुल देख सकते हैं, एक बार खोज के वीडियो देख लो, ठीक है। प्लेलिस्ट में आप जाओ fitter theory में, आप सीधे देख लेंगे कि मतलब ड्रिल वाला क्वेश्चन कहाँ है, वहाँ देख लेंगे, जानकारी हो जाएगी, ठीक। इकसठ नंबर चलिए हम देख लेते हैं, इकसठ नंबर का क्या कह रहा है। इकसठ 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 का डी आपका हो जाएगा बिंदु कोण पॉइंट एंगल इसको बोला जाता है, ठीक है। बिंदु कोण पॉइंट एंगल इधर कितना होता है, उनसठ डिग्री होता है, और इधर कितना होता है, उनसठ डिग्री दूर होता है, ठीक है। तो ये जो टोटल पूछेंगे तो एक सौ अट्ठारह डिग्री इसको बोला जाता है। कितना, एक सौ अट्ठारह डिग्री। ड्रिल का साधारण कोण की बात करेगा तो एक सौ अट्ठारह डिग्री यहाँ पर आपको पूछ देगा, क्या पूछ देगा, एक सौ अट्ठारह डिग्री पूछ देगा भैया, क्या पूछ देगा, एक सौ अट्ठारह डिग्री। बासठ नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, चलो यहाँ पर बासठ, ड्रिल ड्रिल सैंक में किस प्रकार का टेपर प्रयोग, टेपर दिया जाता है, ड्रिल सैंक में किस प्रकार का टेपर प्रयोग में दिया जाता है, तो बासठ का सी आपका हो जाएगा भैया, मोर्स टेपर दिया जाता है, ध्यान देना इंपॉर्टेंट है, सी आपका ऑप्शन सही है बिल्कुल, ठीक है। बासठ का C Morse taper drill shank में जब भी पूछेगा Morse taper, Morse taper, Morse taper मारिएगा, ठीक है। तिरसठ नंबर की बात करते हैं, यहाँ पर कह रहा है मशीन स्पंडल से ड्रिल और सॉकेट निकालने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, मशीन स्पंडल से ड्रिल और सॉकेट निकालने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, तिरसठ का ये हो जाएगा, ड्रिफ्ट का प्रयोग किया जाता है। भैया किस प्रकार का ड्रिफ्ट होता है भैया, थोड़ा सा पतला होता है, ऊपर से एक चौड़ा होता है, ठीक है, तो उसको क्या कहते हैं, अंदर प्रेस करके ठोकते हैं तो ड्रिफ्ट बाहर निकल जाती है, ये चीज़ किया जाता है। चौंसठ नंबर की क्वेश्चन की बात लेते हैं तो चौंसठ प्रतिबंधित स्थान में उपयोग किए जाने वाले टैप रिंच का नाम बताइए। प्रतिबंधित बात कर रहा है, चौंसठ का बी आपका सही हो जाएगा, टी हैंडल टैप रेंच। प्रतिबंधित स्थान का स्थान में मतलब जहां पर दिक्कतें पैदा होती हैं वहां पर टी हैंडल टैप रेंच का प्रयोग किया जाता है। टी हैंडल का बात करेंगे तो कुछ इस प्रकार से रहेगा भैया, ठीक है।
अरे सिंपल है, ऐसे समझो यार, ठीक है, ये टी हैंडल दोनों तरफ हैंडल है आपका, बीच में होल रहेगा और यहाँ पर एडजस्टिंग वाला स्क्रू लगाया रहेगा बाहर, इस प्रकार से इसका प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा, चौंसठ का बी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, चौंसठ का बी आपका आंसर सही है, टी हैंडल टैप रेंच हो जाएगा, ठीक है, टी हैंडल टैप रेंच हो जाएगा। पैंसठ नंबर की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर पैंसठ की। तो देखिए I S O, I S O metric thread, I S O metric thread, पैंसठ नंबर के क्वेश्चन की बात करें, आई एस मीट्रिक थ्रेड की जो बात किया जा रहा है यहाँ पर ध्यान से देखिए, I S O metric thread thread में M ten into one point five thread के लिए टैप ड्रिलिंग आकार की गणना करें। टैप यम टेन, यम टेन ये भाई साहब, यम टेन की जब बात करें तो ये मेजर डाया हो गया, टेन इंटू की बात करा वन पॉइंट फाइव, तो ये वन पॉइंट फाइव है। जैसे कोई चूड़ी कटी है ना तो इसका डेप्थ है वन पॉइंट फाइव, तो अब वो कह रहा है कि थ्रेड के लिए टैप ड्रिल की गणना करें। थ्रेड के लिए तो पैंसठ नंबर का क्वेश्चन की बात है, पैंसठ का ये आपका सही हो जाएगा, जो ये है आपका ये option eight point eight point two millimetre. भैया मतलब कह रहा है कि इतना मेजर है, इतना ड्रिल कर दिए हो तो टैप ड्रिल आकार, मतलब जो टैप करोगे इसमें तो उसका आकार कितने एम एम का हमको टैप चाहिए, तो एट पॉइंट टू एम एम का टैप चाहिए। इसका भी एक फार्मूला बता दिए थे, आप लोग जाके वीडियो में देख सकते हैं। चलो भाई ये वाला कौन सा क्वेश्चन है, छाछठ का, एक चीज छूटा हुआ है, छाछठ नंबर का क्वेश्चन देख लीजिए। करा ड्रिलिंग ऑपरेशन में फील्ड की इकाई क्या है। ड्रिलिंग ऑपरेशन में लो फार्मूला है, सिंपल, बहुत सस्ता, बहुत मजे आ गया, ठीक है। ड्रिलिंग ऑपरेशन, ड्रिलिंग ऑपरेशन में फील्ड की इकाई क्या है, ड्रिलिंग ऑपरेशन में फील्ड की इकाई है, सिंपल बताइए, सोचिए अपने दिमाग से, ड्रिलिंग ऑपरेशन में फील्ड की इकाई क्या है। क्वेश्चन देख लीजिए फिर से, छाछठ नंबर का क्वेश्चन का आंसर जो रहेगा आपका बी ऑप्शन हो जाएगा, मिलीमीटर पर रिवॉल्यूशन पर मिनट, ठीक है, आर ई भी मिलीमीटर प्रति revolution per minute, R E V आपका यहाँ पर दिया गया, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। क्या कह रहा है क्वेश्चन फिर एक बार देख लीजिए, ड्रिलिंग ऑपरेशन में फील्ड की इकाई, भैया फील्ड की बात आए तो फटाक से यही मारिएगा, ओके। चलिए आगे बात करते हैं सड़सठ नंबर क्वेश्चन की, कह रहा है vernier कैलिपर में यक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। सड़सठ नंबर एक्स के सड़सठ का सी आपका हो जाएगा, चिन्हित भाग बताना है तो डेप्थ बॉर हो जाएगा, ये आपका बीन हो जाएगा, ये आपका vernier हेड हो जाएगा, ठीक है, ये आपका जो होता है फिक्स जा होता है, ये मूवेबल जा होता है, ठीक है, ऊपर का इनसाइड जा है, ये दोनों क्या है आउटसाइड जा है, ठीक है, ये चीज़ ध्यान देने वाला, एडजस्टिंग नट यहाँ पे होता है, ठीक है, ये तो बस यही तो पूछता है यार, ये एकदम दिमाग बैठा लो, कोई दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। चलिए सड़सठ के बाद अड़सठ नंबर के क्वेश्चन पे बात कर लेते हैं। अड़सठ क्या कह रहा है कि संयोजन सेट कॉम्बिनेशन सेट में प्रोटेक्टर हेड की प्रसुतता एक्यूरेसी क्या होती है। संयोजन set combination set combination set संयोजन सेट को ही कहा जाता है। तो अड़सठ नंबर की बात करेंगे, सड़सठ का सी भैया देखे हो ना आप लोग ध्यान से, सड़सठ का सी डेप्थ बार, ठीक है, ओके। अड़सठ की बात करेंगे, संयोजन सेट की हम बात करते हैं, अड़सठ का ये आपका हो जाएगा एक डिग्री, एक डिग्री बराबर साठ मिनट होता है, ठीक है। तो इसको बारह बराबर भागों में बांटा गया है, तो यहाँ पे हो जाएगा आपका हो जाएगा, ठीक है, बारह बटे साठ हो जाएगा तो बारह पच्चीस साठ हो जाएगा, इसको कंटिन्यू कर देंगे ऐसे, ठीक है, तो बारह पच्चीस साठ हो जाएगा तो पाँच मिनट हो जाएगा, तो एक डिग्री परिशुद्धता में इसको लेते हैं, तो ये ध्यान देने वाली है। और पाँच मिनट की परिशुद्धता में एक्रोसिस की बनाई जाती है, ध्यान देने वाली है। यहाँ पर देखिए एक चीज़ आप नहीं समझ पाएंगे, संयोजन सेट कॉम्बिनेशन सेट में protractor हेड की परिशुद्धता एक्रोसी पूछा है, परिशुद्धता एक्यूरेसी पूछा है, तो अड़सठ का ए आपका हो जाएगा एक डिग्री, ठीक है, परिशुद्धता एक्यूरेसी केवल पूछा है, ठीक है। वैसे अगर परिशुद्धता देना रहेगा तो उसको पाँच डिग्री देना पड़ेगा, ठीक है, वहाँ पर पाँच मिनट, पाँच मिनट और पाँच, ये पाँच डिग्री सॉरी नहीं होगा, पाँच मिनट होगा, ठीक है, पाँच मिनट होगा, ये ध्यान देने योग्य बातें हैं। चलिए उनहत्तर नंबर के क्वेश्चन की बात कर लेते हैं यहाँ पर। चलिए उनहत्तर क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है कि एक ट्राई स्क्वायर की परिशुद्धता एक्यूरेसी क्या होती है। बिल्कुल सही बात है कि पूछा जाता है बार बार क्वेश्चन में, देखिए कंपटीशन में बहुत ज़्यादा ये क्वेश्चन आए हुए हैं। कह रहा है कि एक ट्राई स्क्वायर की परिशुद्धता क्या होती है, तो भैया यहाँ पर पूछ रहे हैं एक ट्राई स्क्वायर की परिशुद्धता क्या होती है, तो उनहत्तर नंबर के क्वेश्चन की बात करेंगे, अड़सठ उनहत्तर का, तो उनहत्तर का सी आपका हो जाएगा zero point zero zero two millimetre प्रति दस एम एम की लेंथ के हिसाब से होता है भैया, दस एम एम के प्रति लेंथ के हिसाब से। ये यानी कि पूरा पूछ देगा ट्राई स्क्वायर की परिशुद्धता क्या होती है तो इस पर डिस्कस करेगा नहीं, दस एम एम की लेंथ के हिसाब से zero point zero zero two millimetre प्रति दस एम एम की लंबाई के अनुसार इसको लिया जाता है। तो उनहत्तर का आपका सी हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा, उनहत्तर का आपका सी हो जाएगा। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं, निशान दिखाने के लिए किस पंच का उपयोग किया जाता है। यहाँ पूछ रहा है निशान दिखाने के लिए किस पंच का उपयोग, ए भैया निशान दिखाने के लिए कोनो जॉब लो लोगे तो उस पर निशान दिखाओगे तो किस पंच का प्रयोग करोगे, तो सत्तर का या डॉट पंच का प्रयोग करोगे। ले लो एक बार क्वेश्चन देख लो, ठीक है, कह रहा है कि निशान दिखाने के लिए किस पंच का उपयोग करोगे, तो सेवेंटी का ये आपका हो जाएगा, कौन सा डॉट पंच का प्रयोग करोगे। ये सिंपल है, देखिए पंच उंच बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाए, आप लोग जाके पढ़ते नहीं है, ठीक है। डॉट पंच की बात करेंगे तो डॉट पंच की बात करेंगे तो यहाँ क्या कह रहा है, हल्के निशान के लिए पिन पंच की बात करेंगे, fine pinch, fine, fine punching के लिए बेल पंच की बात करेंगे, गोल जॉब पर सेंटर मारने के लिए, और सेंटर पंच की बात करेंगे, कहीं ड्रिल पर ड्रिल करना है, कोई जॉब है अगर उस पर कोई ड्रिल करना है तो ठीक है, तो वो ड्रिल का पॉइंट एंगल जैसे कहाँ जाएगा, तो यहाँ गहराई पर निशान मारने के लिए, जैसे जहाँ पर ड्रिल करना वहाँ पर सेंटर पंच का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और इसका एंगल एंगल पूछा है, ठीक है, डाट का सिक्सटी डिग्री मारिएगा, पिन का प्रिक पंच या पिन पंच की बात करेगा तो यहाँ पे थर्टी डिग्री मारिएगा, बेल पंच की बात करेगा नहीं बात करेगा, इसका सेंटर पंच की बात करेगा तो यहाँ आप नाइन्टी डिग्री मारेगा, ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक पंच की बात करेगा तो वो आपका साठ और नब्बे की बात करेगा, ठीक है। चलिए इकहत्तर नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्या कह रहा है हमारा, लो भैया उस कैलिपर का नाम बताइए जिसकी एक टांग एडजस्टेबल एडजस्टेबल पॉइंट और दूसरा टांग मुड़ा होता है। एक टांग एडजस्टेबल है लेकिन दूसरा टांग का लंगड़ा है, ठीक है, एक टांग एडजस्टेबल लेकिन दूसरा टांग क्या है ऐसे है, ठीक है, यही पूछ रहा है, ठीक है। उस कैलिपर का नाम बताइए इकहत्तर, इकहत्तर का ये हो जाएगा आपका जेनी कैलिपर, हर्माफ्रोडाइट कैलिपर, ठीक है, लंगड़ा कैलिपर, इनका बहुत सारा नाम है, ठीक है, बहुत सारा अपने कारनामे के अनुसार इनका नाम बहुत ज़्यादा है, जो भी आदमी व्याख्यात होता है उस प्रकार से उसका नाम होता है, ठीक है। चलो बहत्तर नंबर के क्वेश्चन की बात करेंगे, बार बार बीच में क्या आ जा रहा है यार, हटाओ इसको।
बहत्तर नंबर के क्वेश्चन की बात करेंगे, सतह गेज में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताइए। सतह गेज की यहाँ देखिए, सतह गेज बताया गया बहत्तर, बहत्तर का आपका जो हो जाएगा ऑप्शन देखिए बी हो जाएगा, स्नग की बात करेंगे, ठीक है। तो सिंपल है, आप लोग चित्र तो देखा करिए, स्क्राइबर है, स्नग है, एडजस्टिंग नट है, ठीक है, बेस नीचे का है, आपका पिलर है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ से कोई क्वेश्चन पूछेगा तो फटाक से याद कर लीजिएगा। चलिए तिहत्तर नंबर की बात करेंगे, संयोजन सेट कॉम्बिनेशन सेट में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। लो तिहत्तर की बात करेंगे तो तिहत्तर आपका इसमें आ जाएगा, ठीक है, तो एक्स रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। तो यहाँ पे वीडियो बंद करेंगे क्योंकि लेस देन वीडियो आपका बड़ा जा रहा है, सॉरी मतलब ऐसे बता रहा हूँ, कोई बात नहीं, मुझे तो बनाना है, मैं बना के आपको डालते रहूँगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो आपका यहाँ पूछा जा रहा है कौन से नंबर का क्वेश्चन था, ठीक है, ये आपका तिहत्तर नंबर का संयोजन सेट में कॉम्बिनेशन सेट में एक्स के रूप में चिन्हित भाग का नाम बताना है। तिहत्तर, तिहत्तर का चलिए आपको देखते हैं, तिहत्तर, तिहत्तर का प्रोटेक्टर हेड है, आपका डी हो जाएगा, कौन सा हो जाएगा, प्रोटेक्टर हेड है, ठीक है, आपका डी हो जाएगा। क्वेश्चन जैसे कि आपका टाइम जैसे ड्यूरेशन बड़ा हो जाएगा, ठीक है, मैं तो अभी देखूंगा तो एक बार फिर वीडियो बना दूंगा इसके बाद से, ठीक है। तो ये आपका तिहत्तर चौहत्तर नंबर से आपको मैं बताऊंगा, ठीक है, चौहत्तर नंबर से वीडियो मिलेगी। चलिए वीडियो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, नमस्कार दोस्तों।